नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका astro tak पे। मैं हूँ श्रुति द्विवेदी। आज हम बात करेंगे राहु के बारे में। जी हाँ, राहु जो कि अभी चल रहे हैं मिथुन राशि में, अपने ही नक्षत्र आर्द्रा नक्षत्र में है। आप शायद जब तक ये वीडियो देखें तो ये नक्षत्र परिवर्तन भी कर चुके होंगे। लेकिन राहु एक रहस्य का कारक होता है, आकस्मिकता का कारक होता है। राहु इतना आश्चर्यजनक रिजल्ट देने वाला प्लैनेट मैंने नहीं देखा अभी तक। राहु एक तरफ तो व्यक्ति को पॉलिटिकली इतना हाई उठा देगा, वहीं रंक से राजा बनाने का पूरा जो कंट्रोल है वो राहु के हाथ में है, और वहीं राजा को रंक बनाने का भी कंट्रोल राहु के हाथ में है। अब राहु यदि ख़राब कर रहा है तो कैसे पता चलता है कि राहु ख़राब है? देखिए, यदि आपके घर के साउथ वेस्ट दिशा जो कि राहु की कहलाई जाती है वो यदि ख़राब है तो आप समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं राहु का प्रभाव है। घर में सीलन, बदबू फैल जाना, गंदगी ज़्यादा बढ़ जाना, कूड़ा ज़्यादा इकट्ठा हो जाना, ये अशुभ राहु आपका नहीं तो आपके परिवार में या आपके साथ जुड़े हुए लोगों का कहीं ना कहीं प्रभाव आपके जीवन में पड़ रहा होगा। ऐसे में राहु का शुभ प्रभाव कैसे लाया जाए और क्या कुछ किया जाए? देखिए, अपने घर का जो साउथ वेस्ट कॉर्नर है, हम वास्तु फंगशुई में देखें तो ये कहलाता है राहु की दिशा, संबंधों की दिशा कहलाई जाती है। यदि आपके साउथ वेस्ट कॉर्नर में आपने ग्रुप फोटोग्राफ डाल दी काफ़ी सारे लोगों की, मित्रों की, तो आप देखेंगे कि आपके संबंधों में भी किसी तीसरे व्यक्ति की इंटरफेरेंस होने लग जाएगी। नोट करिएगा, साउथ वेस्ट कॉर्नर आपको एकदम क्लियर रखना है, एकदम क्लीन रखना है। वहाँ पे आप हल्के गुलाबी शुक्र से जुड़े हुए रंगों का यूज़ करें। वहाँ पे आप रेड कलर का जो है कैंडल रख सकते हैं या बल्ब जलाएं। जोड़े से हस्बैंड वाइफ की फ़ोटो रखें तो वो ज़्यादा शुभ माना जाता है। ये रहा पहला प्रभाव। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, साउथ वेस्ट कॉर्नर की तरफ मुख करके ओम राम राहवे नमः मंत्र, ओम भ्राम भ्रीम ब्रौम सह राहवे नमः, ये तांत्रोक्त मंत्र कहलाया जाता है राहु का, इसे आप जप सकते हैं। ये आपको निश्चित तौर पर लाभ देगा। राहु के नियमित मंत्रों से लाभ मिलता है। साथ ही साथ आप देवी के सिद्ध कुंज का सूत्र से लिया हुआ ये मंत्र है, नवार्ण मंत्र का पूरा बड़ा फॉर्म है। नवार्ण मंत्र तो ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे होता है, लेकिन सिद्ध कुंज का मंत्र स्तोत्र से ये जो मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम ग्लौम होम क्लीं जूम सह ज्वाले ज्वाले ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ज्वल हंग संग लंग शंग फट स्वाहा। ये राहु का बहुत प्रभावशाली मंत्र है शांत करने का, क्योंकि देवी से देखिए शक्ति से राहु जो है वो कंट्रोल में आता है। तो अशुभ राहु को आप ऐसे शांत कर सकते हैं। अशुभ राहु के कारण ना बीमारियां बहुत बढ़ती हैं। ऐसे घर में कोई ना कोई एक रोग के बाद दूसरे रोग में पड़ा जाता है। कैंसर जैसी तमाम बीमारियों में भी राहु का बहुत ज़्यादा प्रभाव रहता है। ऐसी खास बातें लाऊंगी मैं केवल astro tak पे। नमस्ते।